Assalamu alaikum, this is me Advocate Sana and today we will discuss about the very important section of the PPC, section number 191, which defines the false evidence. मतलब कि कोई शक्स जो जूटी गवाही दे तो उसके लिए कानून में क्या सिजा है? या कोई भी ऐसा शक्स जो जूटी गवाही देगा तो क्या वो कानून में बड़ी जमा हो जाएदा? क्या उस जूटी गवाही देने से उस केस पे जो आगे प्रोसीडिंग स्टन में थी, उसमें जो सही फैसला होना था, क्या उसके कोई असाई नहीं पड़ेगा? बिलकुल उस पे असे पड़ेगा, क्योंकि एक शक्स जब वो अदालत में आता है और उसे सची गवाही देने के लिए बुलाया जाता है, अगर वो अदालत में जूटी गवाही देगा, तो उस केस में जो आगे प्रोसीडिंग होनी है, या उस केस के जो भी फैक्शन प्रफिए गवाही देने वाले के लिए एक सब काम इंब रखा गया है, इस वी केस में जब आपको गवाही के लिए बिलाया जाता है, उस का मतर्ब यही है, कि आप उस केस में बहुत इंपॉर्टन पार्ट प्ले करते हैं, आपके सच बोलने से जो है वो किसी बेगना की ज सच जाता है वो, और आपकी गवाही देने से वही बेगुना जो है, उसको सजाओ सकती है, तो इसलिए कानुन में सेक्षन बार्टी कोड में गवाही देने के लिए जो है कानुन रखा गया है, और 193 पाकिस्तान पेनल्ड कोड किता है, जो भी शक्स पानून की जो है जह है साथ साल की सजा हो सकती है और उस पर जो है जर्माना भी आई दो सकता है तो इसलिए ये बहुत ही important part of the case होता है कि आप जो है जब आपको अदालत में बुलाया जाए तो आप जो है आप एक्चिल जो फैक्सन फीगर है आप उस केस में जो भी जानते हैं तो आप सच का साथ दे और सच बोलें ना कि जोटी का वाही देगे किसी बेगुना को जो है वो आप सजा का मुस्तहिक बनाए तो कानून में इस बात की सजा दी गई है साथ साल तक आपको सजा हो सकती है और उस पर जर्माना भी आई दो सकता है इस तरह की वजीद मालूमाती वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तक हम इस तरह की मालूमाती वीडियोज जो है आप तक पहुंचाते रहें अल्ला हाफिस